Sangai Festival के सफल आयोजन के लिए मणिपुर के सभी लोगों को ढेर सारी बधाई। कोरोना के चलते इस बार दो साल बाद Sangai Festival का आयोजन हुआ। मुझे खुशी है कि आयोजन पहले से और भी अधिक भव्य स्वरूप में सामने आया। ये मणिपुर के लोगों की स्पिरिट और जज्बे को दिखाता है। विशेष रूप से मणिपुर सरकार ने जिस तरह से एक व्यापक विजन के साथ इसका आयोजन किया, वो वाकई सराहनीय है। मैं मुख्यमंत्री एन बीरेन सिंह जी और पूरी सरकार की इसके लिए सराहना करता हूं। साथियों, मणिपुर इतने प्राकृतिक सौंदर्य, सांस्कृतिक समृद्धि और विविधता से भरा राज्य है कि हर कोई यहां एक बार जरूर आना चाहता है। जैसे अलग-अलग मणियां एक सूत्र में एक सुंदर माला बनाती हैं, मणिपुर भी वैसा ही है। इसलिए मणिपुर में हमें मिनी इंडिया के दर्शन होते हैं। आज अमृत काल में हमारा देश एक भारत श्रेष्ठ भारत की भावना के साथ बढ़ रहा है। ऐसे में फेस्टिवल ऑफ वननेस इस थीम पर Sangai Festival का सफल आयोजन भविष्य के लिए हमें और ऊर्जा देगा, नई प्रेरणा देगा। संगाई मणिपुर का स्टेट एनिमल तो है ही, साथ ही भारत की आस्था और मान्यताओं में भी इसका विशेष स्थान रहा है। इसलिए Sangai Festival भारत की जैविक विविधता को सेलिब्रेट करने, का एक उत्तम फेस्टिवल भी है। ये प्रकृति के साथ भारत के सांस्कृतिक और आध्यात्मिक संबंधों को भी सेलिब्रेट करता है और साथ ही ये फेस्टिवल सस्टेनेबल लाइफस्टाइल के लिए जरूरी सामाजिक संवेदना की प्रेरणा भी देता है। जब हम प्रकृति को जीव जंतुओं और पेड़ पौधों को भी अपने पर्वों और उल्लासों का हिस्सा बनाते हैं तो कोएग्जिस्टेंस हमारे जीवन का सहज अंग बन जाता है। भाई और बहनों, मुझे बताया गया है कि फेस्टिवल ऑफ वननेस की भावना को विस्तार देते हुए इस बार Sangai Festival केवल राजधानी नहीं बल्कि पूरे राज्य में आयोजित हुआ। नागालैंड बॉर्डर से म्यांमार बॉर्डर तक करीब 14 लोकेशन पर इस पर्व के अलग-अलग रंग दिखाई दिए। ये एक बहुत सराहनीय पहल है। जब हम ऐसे आयोजनों को ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ जोड़ते हैं।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News24.